बनारस से छपे हिंदी शब्द सागर की जितनी प्रतिष्ठा हिंदी के किसी और शब्दकोश की नहीं। यह हिंदी भाषा का सबसे विस्तृत और मानक शब्दकोश है। 1907 से 1927 के बीच 20 सालों की अथक मेहनत से 11 खंडों में छपे हिंदी शब्द सागर के तीसरे खंड में विस्तार से चूतिया शब्द का ज़िक्र आता है। इसके साथ चूतिया खाना, चूतिया चक्कर, चूतिया शहीद और चूतिया पंथी जैसे शब्द भी आते हैं। हर जगह इसका अर्थ मूर्ख, गांवदी, बेवकूफ़, अबोध, नासमझ, कूड़ मगज और जड़ बुद्धि बताया गया है। कहीं भी इसके अश्लील होने या गाली होने का इंच मात्र भी संकेत नहीं दिया गया है। इसके इस्तेमाली रूप भी बेहद दिलचस्प हैं। मसलन आम फहम बातचीत के संदर्भ में सिर्फ़ चूतिए बहुत कम होते हैं। बड़ी संख्या चमन चूतियों की है। अच्छी खासी तादाद परम चूतियों की भी मौजूद है। कुंठा के शीर्ष भाव में दर चूतियों का ज़िक्र आता है। हालाँकि यह विशिष्ट परिस्थितियों में ही आता है। एक दुर्लभ प्रजाति का ज़िक्र भी कहीं कहीं देखने को मिलता है। उन्हें चरम चूतिया कहते हैं। एक मिनट, योगी जी कुछ कह रहे हैं।
तो क्या कहते हो चूतिया पन्ने का?
बस थोड़ा सा बाकी रह गया सर। नागरी प्रचारणी सभा की तरफ़ से 20 सालों के अथक परिश्रम से तैयार हिंदी शब्द सागर का संपादन उस समय के मशहूर भाषाविद बाबू श्याम सुंदर दास ने किया था। उनके साथ रामचंद्र शुक्ल, बालकृष्ण भट्ट, जगमोहन वर्मा, रामचंद्र वर्मा जैसे भाषाविद बतौर सहायक संपादक जुड़े रहे। अगर चूतिया अश्लील या गाली है तो असम की एक पूरी बिरादरी का अस्तित्व ही गाली बनकर रह जाएगा। असम की सोतिया जनजाति की बात हो रही है। असमिया भाषा में च शब्द नहीं है, उसकी जगह स शब्द का इस्तेमाल होता है। लिहाजा इनको अंग्रेज़ी भाषा में बोलते सूतिया हैं, लिखते चूतिया हैं। स के लिए असमिया जनता सी एच का इस्तेमाल करती है। इसी तरह वो चाय को साय बोलती है। पूर्वी उत्तर प्रदेश और पश्चिमी बिहार के संगम, यानी भोजपुर के इलाके में चूतियों की एक ऐसी भी नस्ल पाई जाती है जिसके बारे में यह कहा जाता है कि वो खैनी खाती है। पूरी कहावत कुछ यूँ है, राजा पिए गाजा, तमाकू पिए चोर, खैनी खाएँ चूतिया, थूके चारों ओर। चूतिया।